हेलो फ्रेंड एक बाफ फिर आपका स्वागत है कंचनल लाइफलाइन चनल पर आज मैं इम्यू सी प्लस टेबलेट की जानकारी लेकर आई हूँ यह मैंकेंड कंपनी द्वारा निर्मित है और यह विटामिन सी 500 एमजी और विटामिन दी टू 400 आई यू सांथ ही जस्ता सलफ 5 mg दवा की सरजना में शामिल है इसके उपयोग और लाभ की बात की जाए तो इम्योसी प्लस टेबलेट का उपयोग विटामिन C की कमी के इलाज के लिए किया जाता है इसकर भी यह टेबलेट प्रतिरक्षा को मजबूत और सस्थ बनाने में मदद करता है इम्योसी प्लस टेबलेट संकरमन और सूजन के आपके जोखिम को कम करता है और मुक्त कड़ों से लड़ने में मदद करता है यह एक स्वस्त और चमक तचा प्रदान करने में भी मदद करता है साथ ही विटामिन C या एसकार्बिक एसिड शरीर के उत्तकों की विरिधी और विकास के लिए अवश्यक है विटामिन C कोलेजन के निर्मान और लोहे के उशोशन में भी मदद करता है यह प्रतिरक्षा परणाली के उचित कामकाज गहाव भरने और उफास्ती और हड़ियों और दातों के स्वास्त में साहता करता है जिंक सल्फेट का उपयोग आमतोर पर अहार अनुपूरक के रूप में किया जाता है विटामिन D एक विटामिन है जो वसा में घुलंचिल है और शरीर को केलशियम और फासफोरस को अवशोशित करने में मदद करता है विटामिन D, केलशियम और फासफोरस के बहतर अवशोशन में सहायता करता है अगर किसी भी घटक के लिए अती सवेदन शिलता या एलर्जी या किसी अन्य दवाओं से एलर्जी या गुर्दे से समधे समस्याएं या जिगर की समस्याएं मदूमे उच्चर अक्तर चाप या किसी बिमारी से पेड़े थै तो डॉक्टर से परामर्ष करके इस दवा का स लिया जाना चाहिए एक निश्चित समय पर इम्यो सी प्लस टबलेट लेना सबसे अच्छा है यह महत्पूर्ण है कि इस दवा को अनुशन सित्खुराग से अधिक नहीं लिया जाना चाहिए और यदि इस दवा को लेने के बाद आपके शरिर में कोई सामान्य प्रतिक्रि यह एक वेजिटेरियन प्रोडक्ट है साथी मल्टी विटामिन जिंक और चबाने योग्य गोलिया है इसे दन में एक या फिर चिकित सके परमर्श के अनुसार इसकी खुराक ले जा सकती है तो फ्रेंड इस तरह से इम्यो सी प्लस टेबलेट की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंस सके धन्यवाद